स्पाइन में screw या रॉड कितने सेफ़ हैं? अगर आपके डॉक्टर ने आपको बताया है कि आपकी स्पाइन की surgery होगी और उसमें screw या रॉड लगेंगे तो घबराइए मत। आजकल हम इस तरह के screw या फिर रॉड यूज़ करते हैं स्पाइन की surgery में, जो कि ग्रेड वन टाइटेनियम के बने होते हैं। ये ग्रेड वन टाइटेनियम जो होता है बॉडी के लिए टोटली इनर्ट होता है और इसका बॉडी में कोई रिएक्शन नहीं होता। ये काफ़ी मजबूत रहता है और इसका इरिटेशन काफ़ी कम रहता है। इस तरह के screw या रॉड या इस तरह का इम्प्लांट हम यूज़ करते हैं जिससे कि पेशेंट को कोई दिक्कत ना हो। साथ ही में हो सकता है इस तरह का केज या फिर आर्टिफिशियल डिस्क, जिसे एक तरह से हम कह सकते हैं, इस तरह का डिस्क भी उन्होंने यूज़ करने को बोला हो आपके केस में। ये भी बॉडी के लिए टोटली इनर्ट होता है। ये भी टाइटेनियम की हो सकती है या फिर पीक मटेरियल की, जो कि बॉडी के लिए टोटली इनर्ट है। तो इस तरह के स्क्रूज़ या रॉड लगाना या केज लगाना या कभी-कभी एक मोटा केज लगाना होता है जिसको मेश केज कहते हैं, ये सारी चीज़ें बॉडी के लिए सेफ़ हैं। इनसे स्पाइन को या फिर बोन को स्टेबिलिटी मिलती है। नॉर्मली ट्यूमर की surgery में या फ्रैक्चर की surgery में या इन्फेक्शन की surgery में या फिर डीजनरेशन एज रिलेटेड प्रोसेसेस जो होते हैं उसकी surgery में हो सकता है आपका डॉक्टर आपको सजेस्ट करे कि इस तरह से screw और रॉड लगाने हैं, जो कि फ्यूचर में वो हो भी सकता है निकालें या हो सकता है ना भी निकालें। मेडिकली इन screw या रॉड को निकालने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन अगर इन्होंने अपना पर्पस सर्व कर दिया है तो कुछ लोग surgery के दो साल के बाद इनको निकलवा लेते हैं। इस तरह के screw या रॉड मेटल डिटेक्टर में डिटेक्ट होते हैं, इसलिए अगर आप एयरपोर्ट पे कहीं जा रहे हैं या ऐसी जगह पे जहाँ हाई सिक्योरिटी जोन है, तो हो सकता है आपको एक सर्टिफिकेट कैरी करना पड़े जिसमें कि लिखा हो कि आपकी बॉडी में इस तरह का मेटेलिक इम्प्लांट है। अदरवाइज़ ये बहुत ही सेफ़ है। अगर आपके डॉक्टर ने आपको रिकमेंड किया है कि surgery की ज़रूरत है, don't worry, go ahead with the surgery. इस तरह का प्रोसेस या इस तरह का screw फिक्सेशन प्रोसेस जो है स्पाइन की स्टेबिलिटी के लिए कभी-कभी ज़रूरी होता है और उस सिचुएशन में ये screw डालने एकदम जस्टिफाइड भी होते हैं। Thank you.